जय हिंद। jssc education में आपका स्वागत है। हम लोग करंट अफेयर्स को पढ़ रहे हैं। हम लोगों ने थ्योरी पार्ट को ऑलरेडी पढ़ लिया है और अब हम लोग क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस करेंगे और कुछ कुछ जो नए डेटा है, डेटा के साथ में हम लोग कुछ समसामयिक घटनाओं को इसमें ऐड करेंगे। तो हम लोग एमसीक्यू प्रैक्टिस कर रहे हैं, जिसमें आज हम लोग विविध पार्ट का सेकेंड पार्ट हम लोग यहाँ पे करेंगे। ये वाला लेक्चर से ऑनवर्ड जितने भी सारे लेक्चर्स रहेंगे वो सारे वन लाइनर रहेंगे, ताकि आपको जल्दी चीज़ें याद हो जाएं, क्योंकि वन लाइनर से जो नाम याद रखेंगे वो आप बार बार जब देखेंगे तो चीज़ों को आप याद कर पाएंगे। तो मेरा रिकमेंडेशन है कि आप लेक्चर वन से स्टार्ट कीजिए, तभी आपके सारे क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में बहुत अच्छे से पकड़ में आएंगे। और ये सारे लेक्चर्स आपको काउंट में भले ही 46, 47 लग रहे हैं, ये हार्डली आपका सेवन टू एट आवर्स का लेक्चर्स है। ये हार्डली एक एक जो है पाँच से दस मिनट का है और सबको काउंट कीजिएगा तो टोटल सेवन टू एट आवर्स आएगा, इंक्लूडिंग बजट, आर्थिक सर्वेक्षण सब मिला करके। तो बहुत अच्छे से इसको आप कीजिए और बिलीव कीजिए बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैं यहाँ पे आपके लेकर के आया हूँ। झारखंड के किस जिले में एक प्राचीन सभ्यता के प्रमाण को पुरातत्व विभाग ने खुदाई के दौरान निकाला? मतलब जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया रहता है उन्होंने खुदाई किया झारखंड के किस जगह में जहाँ पर प्राचीन सभ्यता के कुछ प्रमाण मिले हैं। तो उन्होंने खुदाई किया था हजारीबाग के बहोरनपुर नामक जगह पर, जहां से उनको क्या-क्या मिले हैं? लोहे के औजार, मिट्टी के घड़े, हल के फाल। हल का फाल मतलब क्या, जिससे हल जुताई होता है ना, जो या तो लोहा का बना होता है या तो लकड़ी का बना होता है, वो उसको फाल बोलते हैं। जैसे मान लीजिए ज़मीन है तो आप देखिए जो जुताई होता है तो इस तरह करके लंबे लंबे उसमें जुताई होता है। तो ये जो होता है ना, एक लोहा का बना रहता है, इसको फाल बोलते हैं, उसको हल का फाल हो गया। ईंट के टुकड़े मिले हैं, बौद्ध मठ और प्राचीन, यहाँ प्राचीन होगा, प्राचीन मूर्तियाँ मिली हैं यहाँ से। और यह बताया जाता है कि आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच की सभ्यता यहाँ पे मानी जाती है। तो आपको ध्यान रखना ये कहाँ पर स्थित है, हजारीबाग के बहोरनपुर नामक स्थान पर। झारखंड के किस जिले के आदिवासी कुंभ मेला को राजकीय मेले का दर्जा दे दिया गया है? झारखंड का ऐसा कौन सा जिला का कुंभ मेला है? तो ये है आपका पलामू का आदिवासी कुंभ मेला, जिसको हर साल फरवरी महीने में मनाया जाता है और इसको राजकीय मेले का दर्जा दे दिया गया है। ये पहला हो गया। एक और मेला है जिसका दर्जा मिला है, गोड्डा का गणतंत्र दिवस मेला। तो ये दोनों को राजकीय दर्जा मिल गया है। तो क्वेश्चन ऐसे ही पूछ सकता है आपका कि गणतंत्र दिवस मेला कहाँ पे लगता है, आप बोलेंगे गोड्डा में लगता है। और अगर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा कि किनको राजकीय मेले का दर्जा मिला है, तो ये दोनों ऑप्शन एक्सरे एग्जामिनेशन आपके होंगे, पलामू का कुंभ मेला आदिवासी वाला और गोड्डा का गणतंत्र दिवस मेला। झारखंड का ऐसा कौन सा इंजीनियरिंग कॉलेज है जो हिंदी में पढ़ाई स्टार्ट करवाया इंजीनियरिंग का, और वो देश का पहला ऐसा इंजीनियरिंग कॉलेज बन गया जहाँ पे हिंदी में इंजीनियरिंग पढ़ाई शुरू हुई? वो आपका है एनआईटी जमशेदपुर। झारखंड में इकलौता एनआईटी है जो हमारे जमशेदपुर में है। झारखंड का इकलौता आईआईटी है जो धनबाद में है। झारखंड का इकलौता आईआईएम है जो रांची में है। तो ये सब आपको ध्यान होने चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर झारखंड के किस शहर में स्थित है? इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चर क्लस्टर ईएमसी इसको बोलते हैं, वो कहाँ पर स्थित है? वो आपका आदित्यपुर में स्थित है। ऐतिहासिक रोहिन मेला झारखंड के किस जिला में लगता है? ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। कि ऐतिहासिक जो रोहिन मेला है वो रोहिणी जो होता उस समय लगता है, तो ये किस जिला में लगता है? ये आपका लगता है सरायकेला खरसावां के नीमडीह प्रखंड के लाकड़ी गांव में, यहाँ पे आपका रोहिणी मेला या रोहिन मेला लगता है। केंद्रीय घुमकुड़िया भवन, घुमकुड़िया भवन क्या होता है? जहाँ पे जो हमारे हम लोग अगर देखे होंगे, जो आप जनजाति पढ़े होंगे, जिसमें मैंने अपने वीडियोस में पढ़ाया हुआ है सारे स्टैटिक में, कि घुमकुड़िया भवन बेसिकली एक युवा गृह होता है अलग अलग जनजातियों में, किसी को घुमकुड़िया भवन बोलते हैं, किसी को युवा गृह बोलते हैं, ठीक है। तो वो एक भवन होता है जहाँ पे किशोरा अवस्था के में जो बच्चे होते हैं उनको अलग अलग तरह का प्रशिक्षण दिया जाता है, ट्रेनिंग दिया जाता है आगे सफल होने के लिए। तो केंद्रीय घुमकुड़िया भवन का निर्माण झारखंड किस जिला में किया जाएगा? ये हमारे झारखंड राजधानी रांची में किया जाएगा। झारखंड का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन मैंने हिस्ट्री में भी ऑलरेडी करा दिया था कि झारखंड का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? ये चतरा को कहा जाता है। चतरा हमारा सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र है, ठीक है। चतरा का स्थापना कब हुआ था? चतरा का स्थापना हुआ था 29 मई 1991 को, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एक मकड़ी की दुर्लभ प्रजाति मिली है जिसका नाम है lady bird spider. Lady bird spider वो झारखंड के कौन से जगह पर पाई गई है? तो रांची में एक जगह है नामकुम, आपको 5 से 7 किलोमीटर दूरी पर आपको जाना पड़ेगा, टाटा रोड में आपको नामकुम मिलेगा। वहाँ पे लेडी बर्ड स्पाइडर नाम की एक मकड़ी की दुर्लभ प्रजाति पाई गई है। बिरसा मुंडा स्मृति पार्क का निर्माण झारखंड के किस जिला में किया जा रहा है? तो इसका ऑप्शन आपको खूंटी भी मिलेगा, लेकिन रांची भी मिलेगा। तो बिरसा मुंडा का जन्म खूंटी के लोहाती गांव में हुआ था, तो ये ऑप्शन आप नहीं टिक कीजिएगा, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को ऐड किया। तो झारखंड में जो होटवार जिला है, जिसको बिरसा मुंडा जेल परिसर भी वहाँ पे कहा जाता है, उसके अंतर्गत ही बिरसा मुंडा स्मृति पार्क का निर्माण वहाँ पे किया जाएगा। तो ये कहाँ पे किया जाएगा? ये किया जाएगा रांची में, ध्यान रखना है। झारखंड के किस शहर में ब्रिकेटिंग प्लांट की स्थापना की जाएगी?
झारखंड के लोहरदगा में ब्रिकेटिंग प्लांट की स्थापना की जाएगी, जहाँ पे बेसिकली जो वेस्ट घास फूस पत्ते वगैरह रहते हैं उसका इस्तेमाल करके ब्रिकेटिंग प्लांट की स्थापना यहाँ पे की जाएगी। नाबार्ड द्वारा एक अभियान चलाया गया था जिसका नाम है मेरा पैड मेरा अधिकार। इस अभियान के तहत झारखंड के किस जिला से इसका शुरुआत किया गया था? जब झारखंड में ये अभियान लागू हुआ था तो वो कहाँ से शुरुआत किया गया था? ये पूर्वी सिंहभूम से शुरुआत किया गया था। और ये और इस योजना का शुरुआत किसने किया था? हमारे केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने इसको शुरुआत किया था। झारखंड के किस डैम पर फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट बनाया जाएगा? आपने तो सब जगह पढ़ लिया है कि ये रांची में बनाया जा रहा है, लेकिन किस डैम पे बनाया जा रहा है? तो ये आपका बनाया जा रहा है गेतलसूद डैम पर। कितना वाट का? 150 मेगावाट का। और इस डैम का स्थापना कब हुआ था? 1971 में हुआ था। आप मुझे कमेंट करके बताइए गेतलसूद डैम कौन से नदी पर स्थित है। आप तो बहुत अच्छे से ज्योग्राफी वाले लेक्चर मैंने दिखा दिखा के आपको बताया है, है कि नहीं? तो ध्यान देना है आपको। केंद्रीय कौशल और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा महात्मा गांधी नेशनल फेलोशिप योजना के तहत झारखंड के किस आईआईएम को चुना गया है? झारखंड के इकलौता आईआईएम है जिसको यहाँ पे चुना गया है। झारखंड के किस शहर में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट स्थापना किया जाएगा? सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट का स्थापना कहाँ कहाँ किया जाएगा? तीन जगह किया जाएगा, देवघर में, चाकुलिया में और गोड्डा में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय रेल के सभी अड़सठ रेल मंडलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किस रेल मंडल का रहा? तो इसमें आपको ध्यान रखना है चक्रधरपुर रेल मंडल का जो प्रदर्शन रहा वो सबसे अधिक अच्छा रहा, सर्वश्रेष्ठ रहा पूरे भारत भर में। झारखंड का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम किस जिला में बनाया जाएगा? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये मैंने ऑलरेडी पहले के लेक्चर में कवर कर दिया है, फिर मैंने इसको ऐड कर दिया। तो इसका आंसर है आपका बोकारो में खोला जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम। तो झारखंड टोटल तीन स्टेडियम हो जाएंगे इंटरनेशनल। तो इसकी जो क्षमता होगी वो पच्चीस हजार दर्शक की क्षमता होगी, पच्चीस हजार लोग वहाँ पे बैठ पाएंगे। झारखंड के किस स्थान पर फार्मा पार्क बनाने की मंजूरी दी गई है? तो फार्मा पार्क आपका बनेगा चान्हो रांची में। चान्हो रांची में क्या बनेगा? Pharma park. साइबर सिक्योरिटी प्रशिक्षण केंद्र का स्थापना कहाँ किया जाएगा? जो साइबर फ्रॉड होते हैं उनसे बचने के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा, वो कहाँ पे किया जाएगा? वो किया जाएगा आपका रांची में। किसके द्वारा? एक यहाँ पे जॉइंट सेशन चलाया जाएगा international engineering and technology institute और साइबर पीस फाउंडेशन यूएसए, ये दोनों के द्वारा ये प्रशिक्षण यहाँ पे दिया जाएगा। ठीक है। भारत का पहला ग्राम संगठन कार्यालय कहाँ खोला गया है? तो पहला ग्राम संगठन कार्यालय रांची में खोला गया है अर्जुन मुंडा के द्वारा। अर्जुन मुंडा हमारे जनजातीय मामलों के मंत्री हैं और इनका जो क्षेत्र है, कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वो कौन है? वो है आपका खूंटी। झारखंड के किस प्रखंड का नाम बदलकर ईश्वर चंद्र विद्यासागर प्रखंड कर दिया गया? ये बहुत ही आसान है, अगर आपने मेरा हिस्ट्री वाला लेक्चर पढ़ा होगा, जो मैंने बताया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर कर्माटांड़ में बहुत समय बिताया था, तो उसी का नाम बदल करके क्या कर दिया गया? ईश्वर चंद्र विद्यासागर प्रखंड कर दिया गया। और कर्माटांड़ कहाँ पर है? कर्माटांड़ आपका जामताड़ा जो जिला है वहाँ पे स्थित है कर्माटांड़। कर्माटांड़ में ही बहुत समय बिताया और उसी का नाम बदल करके ईश्वर चंद्र विद्यासागर प्रखंड कर दिया गया। नीति आयोग के रैंकिंग अनुसार हेल्थ और न्यूट्रिशन के क्षेत्र में झारखंड के किस जिला को पहला स्थान मिला? वो रामगढ़ हमारा जिला है जिसको हेल्थ एंड न्यूट्रिशन में झारखंड को पहला स्थान प्राप्त हुआ नीति आयोग की रैंकिंग के अनुसार। कोविड नाइन्टीन को लेकर राजकीय हेल्पलाइन नंबर कौन सा चालू किया गया था? ये था एक हज़ार पचहत्तर, वन ज़ीरो सेवन फाइव। भगवान बिरसा जैविक उद्यान जो कि ओरमांझी में स्थित है, वहाँ पे एक हिप्पो को लाया गया है जो कि फीमेल है, मतलब मादा हिप्पो को लाया गया। कहाँ से? श्यामा प्रसाद मुखर्जी जूलॉजिकल गार्डन सूरत गुजरात से लाया गया है। उसका नाम क्या रखा गया? उसका नाम है नैना, नैना जो कि एक मादा हिप्पो है। देशी पर्यटकों के आगमन में झारखंड को पूरे देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? मतलब देशी मतलब क्या हो गया, भारत के लोग झारखंड घूमने आते हैं, उसमें से झारखंड को कितना स्थान प्राप्त हुआ है? वो प्राप्त हुआ आपका नौवां नंबर। और विदेशी लोग आते हैं उसमें पूरा भारत का जो राज्य है उसमें से झारखंड को सोलहवां नंबर प्राप्त हुआ है। तो ध्यान रखना है नौवां नंबर और सोलहवां नंबर। मछली उत्पादन के मामले में झारखंड का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? मतलब मछली उत्पादन करने के मामले में सबसे ज्यादा मछली उत्पादन किया जाता है कहाँ से? सरायकेला खरसावां जिला से, पूरे झारखंड में। बायोडाइवर्सिटी पार्क लाल खटंगा झारखंड के किस जिला में स्थित है? तो सबको पता होना चाहिए ये रांची जिला में स्थित है और ये 2006 में इनका बनना शुरू हुआ था, ठीक है, 2006 में। झारखंड भारतीय संघ में क्रम के अनुसार कितने नंबर पर है? मतलब सिंपली हम पूछ रहे हैं झारखंड भारत का कितनावां राज्य है? तो हम लोग को सबको पता है ये अट्ठाईसवां राज्य है, है कि नहीं? तो ये भी आपको ध्यान रखना है। झारखंड की नई प्रस्तावित उपराजधानी कौन सी है? हम लोग को पता है कि अभी उपराजधानी कौन है, एक हम लोग को दुमका है। दुमका के अलावा तीन और राजधानी है जो प्रस्तावित है, वो कौन कौन है? वो आपका मेदिनीनगर है जो कि आपका डाल्टनगंज का नया नाम है, चाईबासा और गिरिडीह। तो तीन जो जगह है वो हमारा नया प्रस्तावित उपराजधानी है। झारखंड में वर्तमान में प्रखंडों की कुल संख्या कितनी है? तो जितने भी सारे डेटा है मैं यहाँ पे अपडेट कर दिया हूँ आपको। नेशनल हाईवे वाला पिछले लेक्चर में कर दिया, स्टेट हाईवे वाला कर दिया, वन रिपोर्ट वगैरह सब वही हो गया है। तो प्रखंडों की कुल संख्या कितनी है अभी वर्तमान में? दो है। दो सौ पैंसठ था, लेकिन उसमें से एक प्रखंड को विलय कर दिया गया दूसरे प्रखंड में, तो ये आपका दो सौ चौंसठ अभी वर्तमान में प्रखंड है। तो ये पूरा का पूरा डेटा आपका बहुत अच्छे से याद करना है। झारखंड में अधिसूचित क्षेत्र समिति कहाँ है? आपको बता दें झारखंड में इकलौता क्षेत्र है जो कि अधिसूचित क्षेत्र समिति वहाँ पे है, और वो एक कहाँ पर है पूरे झारखंड में, वो है आपका जमशेदपुर में, ठीक है, जमशेदपुर। मैं इसका फोटोज़ भी नेक्स्ट टू नेक्स्ट कभी भी आपको दिखा दूंगा, उस समिति का जो कार्यालय है उसका, ठीक है। उसके बाद झारखंड में एकलौता कंटोनमेंट जोन है जिसको आप लोग छावनी बोर्ड के नाम से जानते हैं। इसलिए आप देखे होंगे अगर आप रामगढ़ या हजारीबाग या आसपास के होंगे तो आपको मिलेगा रामगढ़ कैंट। कैंट मतलब क्या होता है? कंटोनमेंट। कंटोनमेंट को ये कहा जाता है। या आप देखे होंगे रामगढ़ छावनी बोर्ड। तो एकलौता छावनी बोर्ड कहाँ है झारखंड में? वो है रामगढ़ में। झारखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा? मतलब झारखंड में जितना भी सारा जिला है, चौबीस जिला है, उसमें सबसे बड़ा क्षेत्रफल किसका है? वो है पश्चिमी सिंहभूम का। अगर छोटा पूछा जाए तो क्या बोलेंगे? छोटा हमारा रहेगा रामगढ़, तो ये है रामगढ़ सबसे छोटा, और बड़ा रहेगा तो पश्चिमी सिंहभूम। झारखंड में राजकीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग और जिला मार्ग सबको मिला करके कुल कितनी लंबाई है? राष्ट्रीय राजमार्ग हम लोगों को पढ़ लिए थे, राजकीय राष्ट्रीय राजमार्ग कितना था? थ्री टू नाइन जीरो, यही था। राजकीय मार्ग कितना था अगर आपको याद होगा बारह बत्तीस, ठीक है। तो अब आपको बताना है जिला मार्ग का कितना है तो कुल लंबाई कितना है। तो आप कुल लंबाई याद कर लीजिए बारह हज़ार सात सौ छत्तीस, उसमें से आप ये घटा दीजिए तो जो बचेगा लगभग छः हज़ार सात सौ ग्राउंड में, वो आपका क्या होगा, जिला मार्ग टोटल लंबाई होगा। तो आपको ध्यान रखना है ये वाला। तो ये आज का एमसीक्यू का सीरीज़ ख़त्म होता है वन लाइनर का। आपको हमारे कोर्सेज जुड़ना है, बेहतरीन कोर्सेज, टेस्ट सीरीज, नोट्स आप ऑर्डर कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज जुड़िए और बेझिझक तैयारी कीजिए, आपको शत प्रतिशत रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको इसको पीडीएफ चाहिए होगा तो हमारे टेलीग्राम से जुड़िए, इस नंबर पे हाई लिख के व्हाट्सएप कीजिएगा तो भी जुड़ जाएंगे, या डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, ऑल द बेस्ट।